लोन दिलाने के नाम पर एक व्यक्ति के साथ अड़तीस हजार की ठगी का मामला सामने आया है, मगर इसमें जो बात सामने आई है वह बड़ी चौंकाने वाली है, क्योंकि एक सरकारी अधिकारी के पति द्वारा यह ठगी करना बताया जा रहा है। देखिए इस रिपोर्ट में। मिली जानकारी के मुताबिक आष्टा के शांति नगर निवासी रवि विश्वकर्मा ने आष्टा थाने में एक शिकायती आवेदन दिया है, जिसमें आष्टा जनपद पंचायत की समन्वयक अधिकारी पुष्पा बाथम के पति दिनेश बाथम पर आरोप लगाए हैं। शिकायतकर्ता ने लिखा है कि व्यापार के लिए दिनेश ने पाँच लाख का लोन दिलाने का झांसा देकर किश्तों में अड़तीस हजार रुपए ले लिए। पैसे लेने के बाद भी लोन नहीं दिलवाया।
उसमें ये लिखा है कि मैंने जनपद पंचायत में पुष्पा बाथम अधिकारी हैं वो, और उनके पति वो दिनेश बाथम जी से मेरी लोन की चर्चा हुई थी व्यापार के लिए, और उनने मुझसे पैसे लिए व्यापार के लिए। कितने इतने अड़तीस हज़ार रुपये मैंने खर्च कर दिए उस काम में और वो काम हुआ नहीं। और जब मैंने उनको बोला कि काम नहीं हुआ तो मेरा पैसा रिटर्न दे दो, तो उनने गाली गलौज करी। उनके घर पे गया तो मैं और टाल टूल के और बोला कि जान से मरवा दूंगा और कोई पैसे नहीं है आपके मेरे। अड़तीस हज़ार रुपये, पाँच हज़ार कभी आठ हज़ार बोले इसको देना है, कभी वहाँ खर्चा होगा, ऐसे करके अड़तीस हज़ार। लोन भी नहीं हुआ अभी तक, दो ढाई साल से परेशान हो रहा हूँ। उन्होंने बोला कि तुमसे जो बने करो, मेरे पास कोई पैसा नहीं है तुम्हारा, और गाली गुप्ता करी उनने। और उनने बोला किसी भी केस वेस में फंसा दूंगा मैं, मुझसे उलझना मत, मैं नौकरी करता हूँ बेड़ागढ़ में।
इस मामले में जनपद पंचायत आष्टा सीईओ डीएन पटेल ने मामले में जांच का आश्वासन दिया है।
प्रकरण चूँकि आपके माध्यम से मेरे संज्ञान संज्ञान में आया हुआ है तो मैं इसमें अवश्य पता कराऊँगा कि किस लोन के लिए पुष्पा बाथम के पति से उसने संपर्क किया था या वहाँ तक जाने का उनका सोर्स क्या है। मैं ज़रूर जाँच कराऊँगा इसकी।
कुल मिलाकर अब देखना लाजमी होगा कि इस मामले में आगे क्या कार्रवाई होती है। Bureau report, MP news, Sehore.